साथ्यों यह किसी से छुपा नहीं है कि भारत कई सालों से दुनिया के सबसे बड़े डिफेंस इंपोर्टर्स में एक प्रमुक देश रहा है जब भारत आजाद हुआ था उस समय रक्षा उत्पादन के लिए भारत में बहुत सामर्थ था उस समय भारत में सो साल से अधिक समय से स्थापित रक्षा उत्पादन का इको सिस्टिम था और भारत जैसा सामर्थ और पोटेंशल बहुत कम देशों के पास था लेकिन भारत का दुर्भाग्य रहा कि दसकों तक इस विशय पर उतना ध्यान नहीं दिया गया जितना देना चाहिए था एक प्रकार चे रूटीन एक्सेसाइज बन गया कोई गंबीर प्यास नहीं किये गए और हमारे बाद में शुरुवात करने वाले अनेक देश भी पिछले पचांस सान में हमसे बहुत आगे निकल गए लेकिन अब स्थिती बदल रही है पिछले कुछ वर्षों में आपने अनुभव किया होगा कि हमारा प्रयास इस सेक्टर से जुड़ी सभी बेडियां तोड़ने का एक निरंतर प्रयास है हमारा उदेश है कि भारतिय में मैनुफेक्टिरिंग बढ़े नई टेकनोलोजी का भारत में ही विकास हो और प्राइवेट सेक्टर का इस विशेश खेतर में अधिक कम विस्तार हो और इसके लिए लाइसेंसिंग प्रक्रिया में सुधार लेवल प्लेइंग फिल्ड की तैयारी एक्सपोर्ड की प्रक्रिया का सरलिकरन अफसेट के प्रावधानों में सुधार ऐसे अनेक कदम उठाए गए हैं साथियों मेरा मानना है कि इन कदमों से भी अधिक महत्वपूर्ण है रक्षाक शेतर में देश में एक नई मानसिक्ता हम सब अनुभव कर रहे हैं एक नई मानसिक्ता का जन्म हुआ है आधुनिक और आत्म निर्भर भारत के निर्मान के लिए रक्षाक शेतर में आत्म विश्वास की भावना अनिवारिया है बहुत लंबे समय से देश में चीफ अब डिफेंस टाप की नियुक्ती पर विचार किया जा रहा था लेकिन निर्णय नहीं हो पा रहा था यह निर्णय नए भारत के आत्म विश्वास का प्रतीख है बहुत लंबे समय तक रक्षा उत्पादन में विदेशी निवेश की अनुमती नहीं थी स्रते अटल जी की सरकार के समय यह नई पहल की शुरुवात हुई थी हमारी सरकार आने के बाद इसमें और सुधार किये गए और अब पहली बार इस सेक्टर में 74% 74% तक FDI आई आटोमेटिक रूट से आने का रास्था खोला जा रहा है यह नए भारत के आत्म विश्वास का परणाम है कि दसकों से कि और अडिनन्स कारखानों के सरकारी विभावगों की तरह ही चलाया जा रहा था एक सीमीत वीजन के कारण देश का नुक्षान तो हुआ ही वहाँ जो काम करने वाले लोग थे जिनके पास टैलेंट थी कमिक्मेंट था मेंती थे यह हमारा भहती अनुभव से संपन्न हमारा जो मेहनत करने वाला स्रमिक वर्ग महां जो है उनका तो भहत नुक्षान हुआ जिस सेक्टर में करोडों लोगों के रोजगार के आउसर बन सकते थे उसका इकोसिस्टिम बहुती सिमित रहा अब ओर्डिनन्स कारखनों का कॉर्परिटाइजेशन करने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं इस प्रकिया के पुरा होने पर स्रमिकों और सेना दोनों को बल मिलेगा यह नए भारत के आत्मविश्वास का प्रमान है